तो फाइनली बिटकॉइन के प्राइस के अंदर 2020 के हाल्विंग के बाद वाला जो पैटर्न था वो रिपीट होना यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। अब क्या यहाँ से एक नया ऑल टाइम हाई हमें बिटकॉइन के अंदर देखने को मिल सकता है? क्या वो हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स का यहाँ पे हो सकता है? क्या लेवल्स रह सकते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो है, यूएस के सीपीआई डाटा जो निकल के आया उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही यहाँ पे आपके जो भी सवाल थे, कल आपने बहुत सारे सवाल पूछे थे एक्सआरपी को लेके, उमा कॉइन को लेके, एप्टॉप्स को लेके, सबका एनालिसिस आपको आज की इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा। लास्ट तक वीडियो को देखना है एंड चैनल को सब्सक्राइब करना है, साथ ही वीडियो को लाइक कर देना है, because मुझे भरोसा है कि आप लोग बिना देखे ही वीडियो को लाइक कर देते हो। कल भी मैंने आपके साथ जैसा जैसा चीजें शेयर करा था, मैंने आपको बताया था बिटकॉइन के अंदर एक अपसाइड आ सकता है। सो होपफुली ये क्लिप आपने देखी होगी जो कल इस वीडियो के अंदर मैंने यहाँ पर डिस्कस करी थी, एंड जिसने भी बिटकॉइन के अंदर लॉन्ग वहाँ पर करा था थोड़ा रिस्क लेके, अभी वो अच्छे खासे प्रॉफिट में यहाँ पे होगा। Now video को स्टार्ट करें हम लोग बिटकॉइन के थोड़े हिस्ट्री वाले चार्ट के हिसाब से और देखें कि क्या चीज़ यहाँ पे एक्सपेक्टेड हमें देखने को मिल रही है। तो जैसे कि आप देख सकते हो 2020 वाले चार्ट के अंदर यहाँ पे एक टोटली साइडवेज मूवमेंट हमें देखने को मिला था ऑलमोस्ट दो से तीन महीने के लिए। लगभग ये स्टार्ट हुआ था यहाँ पे तीस अप्रैल को, ऑलमोस्ट एक मई को, एंड ऑलमोस्ट ये खत्म हुआ था सोलह जुलाई के आसपास। वहां तक जाने में आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत अप एंड डाउन हमें देखने को मिले थे, एंड फाइनली इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करके एक नई रैली के अंदर बिटकॉइन जाता हुआ दिखा था। अभी करंटली अगर आप देखोगे सेम सिनेरियो देखने को मिल रहा है, सेम इसी टाइप की एक ट्रेंड लाइन है, एक टोटली साइडवेज मूवमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जो कि ऑलमोस्ट आप देख सकते हो यहाँ पे स्टार्ट हुआ है दस मार्च से, ऑलमोस्ट वही दो तीन महीने हो गए, एंड टोटली साइडवेज जाने के बाद फाइनली एक ट्रेंड लाइन को यहाँ पे प्राइस ने ब्रेकआउट करा है। अगर ये ब्रेकआउट रियल है, अगर ये फेक आउट नहीं है, अगर यहाँ पे आप देख सकते हो वॉल्यूम आपको देखने को मिल जाएंगी, वॉल्यूम जिस हिसाब से हमें देखने को मिल रही है जो कि काफी अच्छी है, अगर ये ब्रेकआउट रियल है तो यहाँ से एक अच्छा खासा पंप हमें देखने को मिल सकता है। एंड क्योंकि जैसे वहां पे आप देख सकते हो जो हमारे पास बॉलिंजर बैंड था उसको ब्रेकआउट करने के बाद ये रैली आई थी, वैसे ही आप देख सकते हो यहाँ पे बॉलिंजर बैंड ऐसे यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था, ठीक है, ये बॉलिंजर बैंड ब्रेकआउट हुआ था, एक रेड कैंडल बनी थी, फिर यहाँ से रैली कंटिन्यू हुई थी। वैसे ही मैं एक्सपेक्ट करूंगा यहाँ पे जिस हिसाब से बॉलिंजर बैंड ब्रेकआउट हुआ है, यहाँ पे अगर एक भी इस एरिया में ग्रीन कैंडल और बन जाती है बुलिश, तो यहाँ पे दोबारा से एंट्री का मौका बनेगा बिटकॉइन के अंदर, एंड उसके बाद टारगेट हम एक नया ऑल टाइम हाई लेके भी चल सकते हैं बिटकॉइन के अंदर। फिलहाल के लिए एक रिटेस्ट यहाँ पे एक्सपेक्टेड रहेगा, हो सकता है थोड़ा बहुत फॉल यहाँ से देखने को मिले। एक बार फिर से sixty four thousand six hundred dollar जो एक हैवी रेजिस्टेंस रहा है वो हमें सपोर्ट के अंदर कन्वर्ट होता हुआ दिखे। बहुत ज़्यादा हायर चांसेस रहेंगे कि कुछ इस टाइप का मूवमेंट आने वाले कुछ घंटे के अंदर आपको देखने को मिल जाए कि प्राइस थोड़ा सा डाउन साइड जाए। डाउन साइड जाने के बाद अगर यहाँ पे एक ग्रीन बुलिश कैंडल देता है फोर आवर चार्ट के अंदर, तो यहाँ पे दोबारा से एंट्री बिटकॉइन के अंदर बनेगी। उससे पहले एंट्री लेना थोड़ा सा रिस्क इसलिए रहेगा because यहाँ पर रिएक्शन हमें देखने को मिल रहा है अभी के लिए। फिलहाल के लिए नजर रखो, एक भी ग्रीन बुलिश कैंडल जैसे बने वैसे ही यहाँ पे एंट्री बनेगी, एंड एंट्री के बाद हमारा जो पहला टारगेट रहेगा वो सेवेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर का हमें देखने को मिलेगा। दूसरा टारगेट देखने को मिलेगा एक नया ऑल टाइम हाई जो एटी थाउजेंड डॉलर से लेके एटी फाइव थाउजेंड डॉलर के बीच में हमें देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल के लिए ऑल ओवर इस चार्ट के ऊपर बहुत ज्यादा नजर बना के रखनी है।
जैसे ही यहाँ पे आपको एक परफेक्ट रिटर्न देखने को मिले, दोबारा एंट्री का मौका आपके लिए बन जाएगा। बाकी जिन लोगों ने कल वाली वीडियो देखने के बाद एंट्री ऑलरेडी ले ली थी, वो अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं। कहाँ पे ला सकते हैं स्टॉप लॉस? अभी के लिए मेरे हिसाब से 62,262 ये एक लेवल है, यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस को शिफ्ट कर लेना चाहिए, because chances are very high कि यहाँ तक अगर फॉल आया भी तो बॉलिंजर बैंड से ऊपर एक जंप ले लेगा प्राइस। तो बॉलिंजर बैंड के जस्ट नीचे, जो बॉलिंजर बैंड का एसएमए होता है उसके जस्ट नीचे यहाँ पे अपने स्टॉप लॉस को ट्रेड कर लेना है इजीली। बात करें इतनी बड़ी रैली हमें बिटकॉइन के अंदर अचानक से कैसे देखने को मिल गई, तो उसके पीछे दो बड़े रीजन थे। पहला रीजन था यूएस का सीपीआई डाटा, जो कि मेजर रीजन था। मैंने आपको कल भी बताया था कि यूएस का सीपीआई जो आउट होगा शाम में साढ़े छः बजे होगा, एंड अगर वो फॉरकास्ट के बराबर आता है यानी कि 3.4 आता है तो मार्केट वहां पे पॉजिटिवली रिएक्ट करेगी। पॉजिटिवली क्यों करेगी? वैसे तो फॉरकास्ट के ही बराबर है, बट प्रीवियस से हमें कम देखने को मिला है, जो कि एक पॉजिटिव पॉइंट हमें देखने को मिलेगा एफओएमसी के हिसाब से, एंड that's why हमें एक पॉजिटिव मूव देखने को मिल गया। अभी के लिए फिलहाल दूसरी जो हमें पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिल रही है वो ये देखने को मिल रही है कि बहुत बड़े-बड़े जो फर्म्स हैं, इन्वेस्टमेंट फर्म्स हैं, जैसे कि एक मैनेजमेंट फर्म है, उन्होंने ऑलमोस्ट 2 बिलियन का स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ को बाय करा है। एंड एक स्टेट ऑफ, यहाँ पे आप देख सकते हो कोई स्टेट है जिन्होंने ब्लैक रॉक के स्पॉट ईटीएफ जो था वहाँ पे हंड्रेड मिलियन डॉलर्स का फंड जो है वर्थ ऑफ हंड्रेड मिलियन डॉलर्स के बिटकॉइन के ईटीएफ को बाय करा है। तो बिटकॉइन की ईटीएफ की बाइंग काफी ज़्यादा चल रही है, डिप में काफी लोगों ने सिक्सटी थाउजेंड डॉलर के ऊपर बाय करा है, जिसकी वजह से ये हाईली जंप हमें यहाँ पे देखने को मिला है। एंड इसका पीछे जो मेजर रीजन रहा है वो यूएस का सीपीआई डाटा रही रहा है, जिसकी वजह से आप देख सकते हो यूएस का मार्केट जो था वो यहाँ पे ब्रेकआउट करा, काफी अच्छा पंप उसके अंदर देखने को मिला एंड वही इंपैक्ट हमें बिटकॉइन के अंदर देखने को मिला, जिसकी वजह से बिटकॉइन भी आपको रैली करता हुआ दिख गया रात में ही। फिलहाल के लिए जिस हिसाब से यूएस का स्टॉक मार्केट का इंडेक्स एसपीएक्स दिख रहा है इस समय पे, वो काफी बुलिश देखने को मिल रहा है। इसके हिसाब से एक और रैली हमें शायद बिटकॉइन के अंदर देखने को यहाँ से मिलनी चाहिए। बाकी चीजें डिपेंड करेंगी कि यहाँ पे इथेरियम के ईटीएफ को लेकर न्यूज कैसी आएगी। आने वाले एक हफ्ते के अंदर इथेरियम के ईटीएफ की न्यूज आने वाली है। अगर वहां पे अप्रूवल मिलता है इथेरियम के भी स्पॉट ईटीएफ को, तो इथेरियम तो पॉजिटिवली रिएक्ट करेगा ही करेगा, साथ ही पूरी क्रिप्टो मार्केट के अंदर हमें एक पॉजिटिव मूवमेंट देखने को वहां पे मिल सकता है। तो ये था ऑल ओवर बिटकॉइन का अपडेट, जहां पे सिंपल वर्ड्स में अगर आपको बोलना चाहूँ तो यही बोलूंगा कि एक रिटेस्ट का वेट करो, रिटेस्ट के बाद एक दोबारा मौका यहाँ पे बनेगा एंट्री लेने का बिटकॉइन कितना लॉन्ग का या फिर बाय का। और रिटेस्ट कौन से लेवल का होगा, sixty four thousand six hundred seventy nine dollar का रिटेस्ट हमें देखने को मिल सकता है। बहुत सारा चांसेस इसके बन रहे हैं यहाँ पे। और नेक्स्ट बात करते हैं आप लोगों के फेवरेट ऑल्ट कॉइन्स के बारे में। कल बहुत सारे क्वेश्चंस आपने पूछे थे, आज भी कोई भी सवाल हो कमेंट्स के अंदर बेझिझक पूछ सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर आंसर दूंगा। मेजर को जो क्वेश्चन थे वो तो यहाँ पे उमा कॉइन को लेके, और यहाँ पे हमारा था एप्टोस कॉइन को लेके, टीआरबी कॉइन को लेके, टाउ कॉइन को लेके, ठीक है। तो एक्सआरपी से स्टार्ट करते हैं। एक्सआरपी का क्वेश्चन बहुत आ रहा था। एक्सआरपी आप देख सकते हो इस समय पे आपको बुलिश देखने को मिलेगा। ऑलमोस्ट ट्रिपल बॉटम फॉर्मेशन हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है, जहाँ पे चांसेस हाई दिख रहे हैं जिस हिसाब से बुलिश कैंडल फॉर्मेशन हुई है कि 0.55 852 ये जो लेवल है इसको प्राइस एक बार हिट करता हुआ दिखेगा। तो अकॉर्डिंग टू डेली चार्ट अगर आप बाइंग करना चाहते हो, करंटली बाइंग बढ़ रही है एक्सआरपी के अंदर, जहाँ पे टारगेट हम इस लेवल का लेकर चल सकते हैं ईजिली, ठीक है। अभी के लिए स्पॉट के अंदर बाइंग बन रही है सिर्फ, और टारगेट आपको ये दिख ही रहा होगा यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था इथेरियम को लेके। तो इथेरियम करंटली आप देख सकते हो जो हमारा फॉलिंग वेज था उसी के अंदर ट्रेड कर रहा है अभी। मेरे हिसाब से जब इथेरियम को लेके न्यूज़ आएगी कि ईटीएफ अप्रूवल होगा या नहीं होगा इथेरियम का, उसके बाद ही इसके अंदर कोई ब्रेकआउट अपसाइड में या नीचे की साइड ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा। उससे पहले शायद इसके अंदर कोई मूवमेंट हमें बड़ा देखने को ना मिले, एक साइडवेज मूवमेंट के अंदर ही चले। कुछ ही दिन बचे हैं इसके अपडेट में, जब भी आएगी मैं आपको सबसे पहले अपने टेलीग्राम के ऊपर बताऊंगा। सो मेक श्योर आप टेलीग्राम के ऊपर अपडेटेड होना चाहिए, टेलीग्राम आप ज्वाइन होना चाहिए। टेलीग्राम का लिंक आपको बायो और डिस्क्रिप्शन दोनों के अंदर मिल जाएगा। और नेक्स्ट बात करें अगले कॉइन के बारे में जो कि है टीआरबी। टीआरबी कॉइन के अंदर अच्छा खासा क्रैश हमें देखने को मिला था। अभी फिलहाल जो फिब लेवल होता है वहां से सपोर्ट ले रहा है। मेरे हिसाब से इसका जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है वो 88 डॉलर का हमें देखने को मिलेगा, जहां पे 0.618 का जो गोल्डन इश्यू होता है वो भी यहाँ पे बना हुआ है। तो अगर इस लेवल तक प्राइस आता है तो दोबारा एंट्री मेरे हिसाब से टीआरबी के अंदर बनेगी। उससे पहले एंट्री तो यहाँ पे भी बन रही है, बट वो लेना रिस्की है, मुझे एंट्री लेनी होगी तो मैं 88.03 डॉलर का वेट करूंगा। यहाँ से एक जंप एक्सपेक्टेड रहेगा टीआरबी कॉइन के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट है नियर प्रोटोकॉल। नियर प्रोटोकॉल हमें बुलिश देखने को मिला है। लास्ट टाइम जब डिस्कशन करा था इसके बारे में तो यहाँ पे बताया था मैंने आपको किस तरीके से असेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है। फिलहाल के लिए 8.859 ये एक लेवल है जो इसका अभी के लिए टारगेट रह सकता है। यहाँ पे अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिल सकती है, फिलहाल एंट्री नहीं बन रही। नेक्स्ट है एफटीएम कॉइन, जिसने काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट दिया है यहाँ पे डेली चार्ट के अंदर। अभी फिलहाल इसका जो टारगेट रहेगा वो 0.9332 का देखने को हमें मिल सकता है। यहाँ पे रिजेक्शन के चांसेस बनेंगे। ऑल्सो वन डॉलर का टारगेट भी आप इसके अंदर आराम से लेकर यहाँ से चल सकते हो अगर आपकी बाइंग की तो। अभी करंटली बाइंग लेना रिस्की है मेरे हिसाब से। इसके अंदर भी अगर आपको बाइंग अभी दोबारा लेनी है तो एक रिटेस्ट का वेट कर लेना, रिटेस्ट के अंदर बाइंग बनेगी यहाँ पे। बाकी तो देख ही सकते हो ब्रेकआउट करा हुआ है, ये टारगेट हम लेके चल सकते हैं आराम से। नाउ नेक्स्ट है यहाँ पे हमारे पास जिलिका, जो कि यहाँ पे फोर आवर चार्ट के अंदर बहुत अच्छा ब्रेकआउट करा है, जिसने अभी एंट्री मिस कर दी है। मुझे लगता है जिलिका कॉइन के अंदर अभी भी बहुत अच्छी एक एंट्री बन रही है। यहाँ पे एक बार फिर से बाइंग बन सकती है, जहाँ पे ईजिली जो मुझे लगता है टारगेट हमारा होगा वो 0.02513 का रह सकता है। ईजिली यहाँ तक का गेन हमें देखने को मिल सकता है जिलिका के अंदर। तो अगर किसी ने किसी भी कॉइन के अंदर एंट्री नहीं ली है, प्रॉफिट मिस हो गया, तो मेरे हिसाब से जो बेस्ट ऑप्शन रहेगा अगर मुझे करना होता बाइंग तो मैं यहाँ पे जिलिका के अंदर करना चाहता, बिकॉज इसका इवेंट भी है एंड करंटली बहुत अच्छा ब्रेकआउट भी दे चुका है यहाँ पे और वॉल्यूम भी अच्छी देखने को मिल रही है। उसके बाद फिर नेक्स्ट हमारे पास एमबॉक्स है, जो कि इन सब प्रोडक्ट में से अंडर वैल्यू है अभी के लिए। मेरे हिसाब से एमबॉक्स के अंदर एक रैली आ सकती है, that's why Mbox को मैंने आज पर्सनली बाय करा थोड़ा सा। उसके बाद नेक्स्ट गाला कॉइन है, जिसका अपडेट काफ़ी लोग मांग रहे थे। गाला कॉइन एक ब्रेकआउट लेवल के ऊपर है, मेरे हिसाब से इसके अंदर ब्रेकआउट आ सकता है। एंड ब्रेकआउट आया तो यहाँ पे एट टू एट एट ये टारगेट यहाँ पे रहेगा गाला कॉइन का। एंड बाद में मत बोलना जब गाला कॉइन पंप कर जाएगी आपने बताया नहीं था, क्योंकि जब ये पंप करेगा नेक्स्ट वीडियो में तब बनाऊंगा पूरी गाला के ऊपर। एंड अभी आप देख सकते हो ये ब्रेकआउट यहाँ पे करने जा रहा है। जैसे ब्रेकआउट करता है, जैसे ही यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनाता है, डेली कैंडल क्लोजिंग करता है स्टैंड लाइन के ऊपर, वैसे ही यहाँ पे गाला कॉइन के अंदर एंट्री बनेगी। और टारगेट मैंने जैसे आपकी आपको बताया यहाँ पे 0.8, ये जो लेवल आप देख रहे हो यहाँ तक का रहेगा। कि करंट प्राइस से अगर हम कैलकुलेट करके देखते हैं तो ऑलमोस्ट हमें 77% का देखने को मिलेगा, बहुत बड़ा टारगेट रहेगा गाला कॉइन का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था सागा कॉइन को लेके, जो कि अभी काफी बेयरिश हमें देखने को मिला है। मेरे हिसाब से इसके अंदर एंट्री लेना चाहते तो ले सकते हो, बट इसकी क्योंकि बहुत अनलॉकिंग होनी है अभी आने वाले टाइम में, that's why मैं इसके अंदर इतना ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ। आपको एंट्री लेनी है तो अभी बॉटम के ऊपर ट्रेड कर रहा है, बन सकती है एंट्री, ले सकते हो, आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है। नेक्स्ट है टाओ कॉइन, जो कि फॉलिंग वेज के अंदर यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। अगर इसको ये ऊपर की साइड ब्रेकआउट करता है, इसके चांसेस हाई दिख रहे हैं कि ब्रेकआउट करेगा, तो यहाँ पे एंट्री बनेगी। अभी के लिए फिलहाल अगर आप स्पॉट के अंदर बाइंग लेना चाहते हो तो बुरा लेवल नहीं है, यहाँ पे भी एक बाइंग बन सकती है, एक जंप हमें इस एरिया से देखने को मिल सकता है टाओ कॉइन के अंदर। नेक्स्ट है उमा कॉइन, जो कि यहाँ ब्रेकआउट करने के बाद एक रिटेस्ट दे रहा है। मेरे हिसाब से अगर आप एंट्री लेना चाहते हो उमा कॉइन के अंदर तो इस लेवल के ऊपर एंट्री बन रही है स्पॉट के अंदर। थोड़ा रिस्की जरूर रहेगा because इस कॉइन के अंदर काफी ज्यादा मैनिपुलेशन रहती है, बट ऑल ओवर एक एंट्री हमें देखने को मिल रही है अभी के लिए उमा कॉइन के अंदर डेली चार्ट के हिसाब से। नेक्स्ट है एप्टॉस, जो कि अपने बॉटम के ऊपर ट्रेड कर रहा है। वैसे तो इसकी अनलॉकिंग है, थोड़ा और क्रैश यहाँ से कर सकता है, बट क्योंकि ये बॉटम के ऊपर ट्रेड कर रहा है और स्ट्रॉन्ग है फंडामेंटली, तो यहाँ पे एक एंट्री बनाई जा सकती है स्पॉट के अंदर अगर आप लेना चाहते हो। बॉटम के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है, मेरी एंट्री है तो मैंने आपको बता दिया। उसके बाद डी वाई एम कॉइन हमारे पास है, जिसने ऑलमोस्ट अपने बॉटम लेवल के ऊपर यहाँ पे एक बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न फॉर्मेशन की है डेली चार्ट के अंदर। यहाँ पे एंट्री लेना चाहते हो तो ले सकते हो, बट मेरे हिसाब से ये कॉइन थोड़ा बेरिश रहा है पिछले कुछ दिनों के अंदर, एंड कहाँ से रिवर्सल लेगा इसका कुछ कंफर्मेशन नहीं है। अगर आपको एंट्री लेनी हो सेफ एंट्री इस कॉइन के अंदर तो इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट का वेट कर लेना। अगर ये ट्रेंड को तोड़ता है तो इसके अंदर एक अच्छी एंट्री बनेगी। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है जे टी यू कॉइन, जिसके अंदर अच्छा ब्रेकआउट आया था। इसका रेजिस्टेंस एरिया जो है 4.851 का हमें देखने को मिलेगा, जहां से एक रिडक्शन की उम्मीद काफी ज्यादा रहेगी, तो यहाँ पे एंट्री लेना रिस्की है। फिर हमारे पास पोर्टल कॉइन आ जाता है जो बॉटम के ऊपर ट्रेड कर रहा है। इसके अंदर काफी हाई चांसेस रहेंगे कि यहाँ से एक जंप देखने को मिल जाए। तो अगर आपको पोर्टल के अंदर एंट्री लेनी है बॉटम पे तो यहाँ पे एक छोटा सा स्पॉट बाय बनाया जा सकता है, जहाँ पे थोड़ा सा रिस्क ले आ सकते हो। बाकी जो भी मैंने अपडेट शेयर करा, it's not a financial advice. मेरी पर्सनली एंट्री सिर्फ जिलिका के अंदर ली है इनमें से मैंने, एंड एफ टी एम के अंदर ऑलरेडी एंट्री थी मेरी, उसके अंदर नहीं ली है। एमबॉक्स और जिलिका ये दो बाय करे मैंने खाली, और कुछ बाइंग यहाँ पे आज के लिए नहीं करी है।